क्रिशी मंत्री कवरपार गुर्जे प्रतापनगर के रेस्ट हाउस में जनता से रूबरू हुए और उसके बाद 12 बजे से 3 बजे तक सचरौली रेस्ट हाउस में जनता की समस्याय सुनी और इसी प्रकार जगाधरी जंडा चौक नीगम कारेले में जनता की समस्याय सुनते इस मौके पर सभी भागों के अधिकारी भी मौझूद रहे, क्रिश्य मंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिये कि जनता के कामों में कोई कोता ही न बरती ज़र और प्राथमिक्ता के आधार पर जनता के कारियों को अधिकारी करें, ताकि किसी को भी सरकारी कार्याले के ना काटने पड़ें कृष्य मंत्री कवरपार गुर्जर ने कहा कि उनकी यही प्रात्मिक्ता रही है कि वे जादा से जादा लोगों की समस्या यहुं शिकातों का निवारन करवा सकी मंत्री ने कहा कि प्रदेश के सभी छेत्रों में प्रात्मिक्ता की आधार पर जादा से ज जादा विकासकारे करवाये जा रहे हैं प्रदेश में विकासकारियों की सरकार के पास धन की कोई कमी नहीं और उनकी भी यही कोशिश है कि उनके हलके में जड़ा से ज़ादा विकासकार रहें भी याँ अबिकारी पूरा प्रियास कर रहे अभी यहां मतलब इसी टाइम पे काफी समस्य है जो नूपला का समतम है बख्की ऐसा है कुछ ऐसे हैं जो कि कॉफिस में जागें काम होगे तो उनको फिस्टी बले लिया और सोवार को गुलाया जांतर स्रस्याव समधाब हो जाएगा है साथ मैं समझें दो यूस्टेस्क एन्वाद लाइट